हेलो मैं all lovely students, I hope आप लोग बहुत अच्छे हैं, पढ़ाई भी बहुत अच्छे से कर रहे हैं। आज Class-8 का साइंस का लेक्चर है, चैप्टर फर्स्ट। इसके पहले चैप्टर फर्स्ट का एक, एक लेक्चर मैं ऑलरेडी ले चुकी हूँ, ठीक है। अगर आप लोगों ने उसे नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाके क्लास जो 8 का प्लेलिस्ट है उसमें आप वो लेक्चर देख सकते हैं और वो लेक्चर देखना ज़रूरी है, तभी आप कनेक्ट पर कर पाएंगे, ठीक है। फर्स्ट चैप्टर है आपका Crop Production and Management, जिसका, जिसके कुछ पोर्शन, कुछ पैराग्राफ मैंने पहले पढ़ा दिया है, उसे आप लोग देख लीजिए, ठीक है। आज का जो टॉपिक है वो है basic practices of crop production, यानी जो फसल उत्पादन के बुनियादी, बुनियादी प्रथाएं हैं, यानी जो बेसिक स्टेप्स हैं किसी भी क्रॉप्स को उगाने में, ठीक है, कल्टी-, cultivation में, उसको, उसके बारे में हम जानेंगे। किसी भी क्रॉप को कल्टीवेट करने में एक किसान, farmer had perform various activities, किसान कई तरीके की एक्टिविटी करता है पी-, पूरे टाइम में, ठीक है, जब तक फसल पूरी तरीके से तैयार नहीं हो जाती है। और ये जो एक्टिविटी होती है ये बहुत ही सिमिलर होती है, जैसे एक माली अपने बगीचे की देखभाल करता है, या फिर हम कोई प्लांट वगैरह अगर घर में लगा, गार्डन में लगा दिए हैं या फिर घर पे, तो उसकी हम देखभाल करते हैं। और उसी तरीके से एक किसान ऑल ओवर पीरियड एक एक्टिविटी करता है क्रॉप को उगाने में। वो उस एक्टिविटी को जो नाम दिया गया है वो है एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस, ठीक है, उसको नाम दिया गया है एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस। और इसे परफॉर्म करने का जो सीक्वेंस है वो नीचे दिया गया है, यानी ये जो एक्टिविटी करते हैं फसल की बुआई की कैसे स्टेप बाय स्टेप होती है, कैसे कोई भी क्रॉप तैयार होती है, वो सीक्वेंस पूरा नीचे दिया गया है। सबसे पहला है Preparation of soil, मिट्टी को तैयार करना। दूसरा है शोइंग बुआई, उसके बाद एडिंग मेन्योर एंड फर्टिलाइजर्स, उसमें खाद, नेचुरल खाद हो गया और फर्टिलाइजर जो रासायनिक खाद होती है वो ऐड किया जाता है। irrigation सिंचाई होती है। प्रोटेक्टिंग फ्रॉम वीड्स, खरपतवारों से बचाया जाता है फसल को, ठीक है। हार्वेस्टिंग, उसके बाद होती है फसल की कटाई। नाउ स्टोरेज, ठीक है। ये हमने सीक्वेंस देख लिया कि किस सीक्वेंस में एक फसल तैयार होती है, ये है पूरा सीक्वेंस, ठीक है। अब इसके बारे में डिटेल में जानेंगे। सबसे पहला है आपका Preparation of soil. किसी भी फसल को उगाने के लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है मिट्टी को तैयार करना, ठीक है। फसल को बोने से पहले मिट्टी को तैयार करना जो पहला स्टेप है ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है। खेती में जो to loose the soil is one of the most important task, मिट्टी को ढीला करना सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण टास्क है, ठीक है। ये जो एक्टिविटी है, ये जो जड़ होती है क्रॉप्स की, उसको मिट्टी के अंदर तक जाने में हेल्प करती है और लूज सॉइल रूट को ब्रीथ करने में बहुत हेल्प करती है, बहुत आसानी होती है। जो क्रॉप्स की जो रूट्स होती है वो आसानी से ब्रीथ कर सकती हैं, ठीक है। How does loosen soil let the roots to breathe. अब यहाँ पे क्वेश्चन है कि जो लूजन, जो ढीली मिट्टी होती है वो रूट्स या जो जड़ होती है उसको ब्रीथ करने में कैसे हेल्प करती है, जो क्रॉप की रूट्स होती है उसे ब्रीथ, सांस लेने में कैसे हेल्प करती है, ठीक है। देखते हैं आगे में।
Loosen soil aids the growth of earthworm and microbes. ये जो लूजन, जो ढीली मिट्टी होती है, ये क्या करती है, जो केचुआ होता है और जो सूक्ष्म जीव होते हैं उन्हें ग्रो करने में हेल्प करती है, ठीक है। और ये जो सूक्ष्म जीव है ये किसान के दोस्त कहे जाते हैं। आप लोग सुन, आप लोग को पहले से भी पता है कि जो अर्थवर्म यानी जो केचुआ होता है वो किसान का दोस्त होता है। जो माइक्रोब्स होते हैं, बैक्टीरिया होती है, वो क्या होती है, किसान की फ्रेंड, एक अच्छी फ्रेंड होती है, क्योंकि ये सॉइल को लू-, लूज़ करने में और ज़्यादा मदद करती है, ठीक है। और बट लेकिन why the soil needs to turn and loosen, ज़रूरत क्यों पड़ती है सॉइल को ढीला करने या टर्न, टर्न करने का? यहाँ पे मिट्टी को टर्न करने का सेंस क्या है बच्चों, कि मिट्टी को जब हम खेत की जुताई करते हैं तो जो नीचे की लेयर होती है वो ऊपर आ जाती है, ऊपर की नीचे ऐसा टर्न हो जाती है ना, ठीक है। लेकिन ये क्यों होती है, इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है, वो देखते हैं। प्रीवियस क्लास में हमने जाना है कि सॉरी प्रीवियस क्लास में हमने देखा है कि हमने सीखा है कि minerals water minerals water air and कुछ जो लिविंग ऑर्गन्स जो सूक्ष्म जीव होते हैं वो मिट्टी में होते हैं, ठीक है। डेड प्लांट्स एंड एनिमल्स, जो डेड एनिमल होते हैं, जो डेड प्लांट्स होते हैं वो मिट्टी में डिकम्पोज हो जाते हैं। इन ऑर्गेनिज्म, ये जो जीव होते हैं, जो सूक्ष्म जीव होते हैं, जो बैक्टीरिया होती है ना मिट्टी में, ये जो डेड प्लांट्स और एनिमल्स होते हैं, इसकी वजह से मिट्टी में क्या होते हैं, डिकम्पोज हो जाते हैं, यानी मिट्टी में मिल जाते हैं, ठीक है। इस तरीके से ज़्यादा से ज़्यादा न्यूट्रिशंस मिट्टी में वापस आ जाते हैं, यानी मिट्टी को ज़्यादा से ज़्यादा न्यूट्रिशंस इससे मिलता है। ये जो डिकम्पोज होता है ना डेड प्लांट्स और एनिमल्स, इससे मिट्टी को और न्यूट्रिशंस मिलता है, ठीक है, जो पौधों के द्वारा एब्जॉर्ब कर लिया जाता है। जो पौधे होते हैं या जो क्रॉप्स है, खेत है, तो जो क्रॉप्स है वो क्या करते हैं, इस, इस न्यूट्रिशंस को ऑब्जर्व कर लेते हैं और शोषित कर लेते हैं, ठीक है। As only a few centimetre of the top layer of soil support plant growth, जो मिट्टी का टॉप लेयर होता है उसके कुछ सेंटीमीटर नीचे ही जो क्रॉप होती है उसका रूट होता है, ठीक है, जो कि प्लांट को ग्रो करने में सपोर्ट करता है। टर्निंग और लूजिंग न्यू, जो न्यूट्रिशंस है वो मिट्टी के top so that nutritions can be used by plants. जो भी हम टर्निंग और लूजिंग का यूज़ करते हैं वो क्या करता है, न्यूट्रिशंस को मिट्टी के टॉप से नीचे नीचे से वो मिक्स हो जाता है ना उसमें, तो मिट्टी के टॉप पे हम जो भी मेन्योर या जो भी वो ऐड करते हैं वो उस डायरेक्ट प्लांट को मिल जाता है। इसलिए cultivation of crop turning loosening of soil is essential. इसलिए खेती करने के लिए, फसल की खेती के लिए जो मिट्टी को टर्न करना और मिट्टी को लूज़ करना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होता है, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, ठीक है। यानी खेत की जुताई और खेत में थोड़ा पानी, थोड़ा वाटरिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, ठीक है, क्रॉप्स के उत्पादन के लिए। अब आगे देखते हैं क्या है।
सॉरी, हाँ, the process of losing and turning of the soil is known as tilling और ploughing. जो प्रोसेस है मिट्टी को लूज़ करने का, टर्न करने का, उसे हम क्या कहते हैं? टीलिंग और प्लोइंग। इन दोनों का मतलब होता है जुताई करना, ठीक है। जो टूल यूज़ होता है जुताई करने में उसे कहते हैं प्लाव यानी हल, ठीक है। इस प्रोसेस में जो टूल यूज़ होता है उसे कहते हैं हल, और ये बना होता है लकड़ी और आयरन का, लकड़ी और लोहे का, ठीक है। ये जो प्लाव, ये जो हल बना होता है वो लकड़ी और लोहे का बना होता है, और इसके लिए आवश्यकता होती है मिट्टी जुताई करने से पहले मिट्टी को अगर ड्राई है तो थोड़ी वाटरिंग करने की ज़रूरत होती है, मिट्टी में थोड़ी नमी की ज़रूरत होती है, ठीक है। प्लाव फील्ड, जो जुते हुए खेत होते हैं, ठीक है, उसमें मिट्टी का क्या गुच्छा बन जाता है, क्लम्स ऑफ सॉइल, इसे हम कहते हैं क्रम्स, मतलब जगह जगह मिट्टी का जो ढेर हो जाता है थोड़ा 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 थोड़ा, ठीक है। आप जुते हुए खेत आपने देखे होंगे, वो प्लेन नहीं होता है। अगर खेत तुरंत तुरंत ओनली खेत की जुताई हुई है तो प्लेन नहीं होता है, उसमें मिट्टी के छोटे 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 गुच्छे बने होते हैं, ठीक है, जिसे कि तोड़ना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। ये जो बेनिफिशियल होता है खेत को लेवल करने में और irrigation सिंचाई में भी बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। और इस मिट्टी को लेवल करने में, यानी ये जो गुच्छे बन जाते हैं इसको ब्रोक करने में, इसको तोड़ने में जिस टूल का यूज़ होता है उसे कहते हैं लेवलर, ठीक है। ये सो मिट्टी को लेवल करने में पहले खेत की जुताई होती है, उसके बाद मिट्टी को लेवल किया जाता है। वो यहाँ पे गांव में हेंगा बोलते हैं ना, उससे होता है ना, खेत को एक लेवल में किया जाता है, जो कि बहुत ही बेनिफिशियल होता है बुआई करने में और सिंचाई करने में भी। Before tilling of soil manure is added to it which let it to mix it properly. खेत की जुताई करने से पहले मिट्टी में खाद डाल दी जाती है, खाद की छिड़ खाद का छिड़काव होता है, जो जिससे जब हम खेत की जुताई करते हैं तो उसमें प्रॉपर मिक्स हो जाता है, ठीक है। अप्स एंड डाउन, मिट्टी नीचे की मिट्टी ऊपर, ऊपर की नीचे, तो वो पूरा अच्छे से मिक्स हो जाता है, ठीक है। बुआई से पहले the soil is moisture, और मिट्टी में थोड़ी नमी होनी भी ज़रूरी है। अगर किसी भी फसल की हम बुआई कर रहे हैं उससे पहले मिट्टी को थोड़ा नमी, थोड़ी वाटरिंग की ज़रूरत होती है, ठीक है। बस ये पैराग्राफ यहीं ख़त्म हो रहा है, दैट्स इट। अगर आप लोग को इसमें कुछ समझ में ना आया तो आप लोग पूछ सकते हैं। आई होप आप लोग को पूरा लेक्चर समझ में आया होगा कि ये क्रॉप के प्रोडक्शन के लिए, सॉरी क्रॉप के जो बुआई है, जो प्रोडक्शन है, उसमें उसका सीक्वेंस क्या है आपने अच्छे से जाना, और मिट्टी को कैसे तैयार करते हैं, और जुताई का और मिट्टी को टर्न करने का क्या बेनिफिट है वो भी आपने इस लेक्चर में समझा है, ठीक है। नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे एग्रीकल्चरल इम्प्लीमेंट्स, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही। अगर आप लोग को लेक्चर पसंद आया है तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा, मुझे बहुत अच्छा लगेगा अगर आप चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करेंगे, ठीक है। और बच्चों आप लोग को कहीं भी परेशान, कहीं इधर उधर भटकने की ज़रूरत नहीं है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आपको पूरा एक एक चैप्टर मैं कंप्लीट कराऊंगी, ठीक है। तो आप लोग डेली विजिट करते रहिए चैनल को। Thank you so much for listening me. Be happy, stay healthy.
Have a good day, bye bye.